दे 16 और दे 16 में देखें आज आपको practice time 3.5 करना है क्या करना है practice point 3.5 अब देखें write the place value of the color digit आपको जो color digit है उसकी place value लिखना है one is done for you और एक हमारे पास already की गई है ठीक है पर तो यह क्या place है इसकी ones, tens और hundred चीक है और हम पढ़ते कि हैं इसे 236 तो इसकी place है ones और tens तो three लिखा और three की place क्या है हमारी tens है तो tens और tens की place पर है means three zero तो यह 30 हुआ चीक है अब उसके बाद में हैं आपका 718 चीक है तो यह eight है यह ones, tens और hundred की place पर है तो यह eight हमारा ones की place पर है तो eight ones की place पर हुआ और eight ही रहेगा because यह one की place पर है तो eight ही रहेगा ठीक है उसके बाद में हैं हमारा six hundred twenty eight क्या है six hundred twenty eight तो यह eight है हमारा कौनसी place पर है यह ones, tens, hundred तो ones की place पर eight है तो eight ones की place पर हुआ और eight ठीक है जो eight है हमारा क्योंकि वो बंस की प्लेस पर है तो 8 ही रहेगा आप देखें यहां पर है 908 तो 1s 10s और 100 जो 9 की प्लेस है वो क्या है 100 की है क्या है यह जो 9 है वो हमारा कौन सी प्लेस पर है 100 की प्लेस पर है तो 900 और 900 है तो इसी तरह यह आपको पूरा complete करना है 3.5 को समझ समझ कर कि जो red color है digit पर वो digit कौन सी numbers पर है और उसकी क्या place है हमें जो color digit है उसकी actual place बताना है कि उसके place क्या है once की place है hundred की place है 10s की place है क्या place है तो यह आपको खुद करना है मैंने आपको two या three fours करवा दिये हैं अब यह खुद आप करेंगे बिल्कुल neat and clean work अपनी book के अंदर और समझेंगे भी सही आप ओके students अब देखे एक ये वाली बता देती हूं आपको मैं देखें once 10s जो zero है वो किसकी place पर है zero है वो 10s की place पर है और zero है means zero हाना no numbers तो हमने यह जीरो लिखा तो इसी तरह यह आपको अपनी book के अंदर पूरा complete करना है neat and clean work में और इसे समझना भी है क्या आप इसे करेंगे कैसे okay students so जल्दी से अपने book को open कीजे और 3.5 practice time को start कीजे थैंक यू